नमस्कार, first rank यूट्यूब चैनल पर मैं बी एल रेवाड़ आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज का जो ये वीडियो है ये rajasthan police भर्ती परीक्षा के लिए तैयार किया गया है। आप सभी को जानकारी है कि rajasthan police में इस बार एक 10 प्रश्नों का एक विशेष पार्ट नया जोड़ा गया है और उस भाग का नाम है महिलाओं एवं बच्चों के प्रति अपराध और उनसे संबंधित कानूनी प्रावधानों की जानकारी। अब प्रश्न यहां पर यह उठता है कि एक जो प्रतियोगी है उसकी तैयारी कहां से करे। तो rajasthan police की जब विज्ञापन पब्लिश हुआ था उस समय उसमें लिखा हुआ था, ये आपकी विज्ञप्ति में, आपके एडवर्टाइजमेंट में उसमें लिखा हुआ है कि महिलाओं और बच्चों के प्रति अपराध और उनसे संबंधित जो कानूनी प्रावधान है उसकी विषय वस्तु, उसकी जो अध्ययन विषय वस्तु है वो rajasthan police की वेबसाइट पर डाली जाएगी। मैं आज आपके सामने rajasthan police डिपार्टमेंट की जो वेबसाइट है जहां पर rajasthan police का विज्ञापन पब्लिश हुआ था, वहां पे 28 पेज की ये विषय वस्तु है। जो 28 पेज की जो विषय वस्तु है उस विषय वस्तु के ऊपर हम बिंदुवार बात करेंगे। यहां पर आपको यह भी समझ लेना जरूरी होगा कि इसमें जितने भी प्रश्न आएंगे, आपके 10 प्रश्न आएंगे, वो महिलाओं और बच्चों के विरुद्ध अपराध और उसके विधिक प्रावधानों के 10 प्रश्न आएंगे। वो दसों प्रश्न आपकी इसी 28 पेज की विषय वस्तु से होंगे। इसके लिए आपको अन्य कोई भी तरह की अध्ययन सामग्री खरीदने की जरूरत नहीं है और अनावश्यक विषय वस्तु के ऊपर अपना समय जाया करने की भी जरूरत नहीं है। यद्यपि first rank पब्लिकेशन के द्वारा जो किताब पब्लिश हुई है उसमें इसी विषय वस्तु को इंटरेस्टिंग वे में दिया गया है और इस क्लास के अंदर मैं कोशिश करूंगा कि इस 28 पेज में जो विषय वस्तु दी गई है उसको सरल सहज वे के अंदर मैं आपको समझाने में कामयाब हूं। मुझे पूरा विश्वास है कि इस विषय वस्तु को मैं समझाने में सफल रहूंगा और आपकी बातें समझ में भी आएगी। इसकी जो शुरुआत करते हैं वो सबसे पहले यहां पर पहला बिंदु दिया हुआ है, इसमें पृष्ठभूमि के ऑप्शन में इसमें जो बिंदु दिया गया है वो दिया गया है हिंसा का, कि हिंसा क्या है। हिंसा, इसकी परिभाषा दी गई है कि हिंसा किसको कहते हैं। तो यहां पर बिंदु दिया गया है कि स्वयं किसी व्यक्ति, समूह, समुदाय के विरुद्ध उन्हें किसी प्रकार के मानसिक व शारीरिक चोट पहुंचाने के लिए जानबूझकर किए गए शक्ति के प्रयोग को हिंसा कहते हैं। एक व्यक्ति को, स्वयं को, दूसरे को, व्यक्तियों के समूह को जब हम मानसिक या शारीरिक रूप से कोई चोट पहुंचाने के लिए कोई कृत्य करते हैं और हम इसका बल का प्रयोग करते हैं तो वो हिंसा है। आगे यहां पर यह बिंदु भी दिया गया है कि हिंसा की वजह से, हिंसा की वजह से नियम टूटते हैं, हिंसा की वजह से और समाज के अंदर अपराध भी होते हैं। तो यहां पर अपराध की भी परिभाषा दी गई है कि अपराध किसको कहते हैं। तो अपराध की परिभाषा दी गई है कि कोई भी ऐसा कृत्य जो जानबूझ करके किया गया हो और जो समाज विरोधी हो, हम ऐसे कृत्य को हम अपराध कहेंगे जो समाज विरोधी हो और जिसके लिए विभिन्न कानूनों के तहत दंड का प्रावधान किया गया हो, वो अपराध होगा। आगे देखिएगा, यहां पर दिया हुआ महिलाओं से संबंधित अपराध का एक पैराग्राफ दिया गया और यहां पर कुछ बातें लिखी गई है। लिखा गया है कि जो महिलाएं हैं उनके विरुद्ध शारीरिक रूप से, मानसिक, आर्थिक, यौन और भावनात्मक उत्पीड़न होता महिलाओं का। किस प्रकार का उत्पीड़न? शारीरिक उत्पीड़न, मानसिक, आर्थिक, यौन और भावनात्मक उत्पीड़न। और महिलाओं के साथ में छेड़खानी की छेड़खानी की घटनाएं होती है, मारपीट की, अपहरण की, दहेज उत्पीड़न की, बलात्कार और मृत्यु से संबंधित भी अपराध महिलाओं के साथ में होते हैं। क्योंकि आपका जो सिलेबस है उसमें क्या दिया गया है? महिलाओं और बच्चों के विरुद्ध अपराध। तो महिलाओं के विरुद्ध कौन कौन से अपराध होते हैं? महिलाओं के विरुद्ध अपराध होगा छेड़छाड़ छेड़छाड़ का, मारपीट का, अपहरण का, दहेज उत्पीड़न का, बलात्कार का। ये ज्यादातर महिलाओं के विरुद्ध अपराध होते हैं। यहां पर आगे देखिएगा, इसमें यह भी लिखा गया है कि महिलाओं के विरुद्ध सबसे ज्यादा जो अपराध होते हैं वो इनसे जुड़े हुए होंगे, छेड़छाड़, मारपीट के। लेकिन इसमें एक बिंदु दिया जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि महिला अपनों के बीच में सबसे ज्यादा असुरक्षित है। यानी महिला के साथ में जितने भी अपराध होते हैं उनमें सबसे ज्यादा जो अपराध होते हैं वो उनके परिचित लोगों के द्वारा उसके विरुद्ध और शोषण के और व्यवहार है वो किए जाते हैं, अपराध के व्यवहार किए जाते हैं। यहां पर एक बिंदु और दिया गया है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो है, यह कहता है कि हमारे देश के अंदर हर एक घंटे में एक महिला दहेज के कारण मौत को प्राप्त होती है। इसी में यहां पर यह लिखा हुआ है कि हमारे देश की जो 70% विवाहित महिलाएं होती है, कितनी? 70%। ये आंकड़ा छोटा नहीं है, बहुत बड़ा आंकड़ा है। यानी अगर 100 महिलाएं हैं जो विवाहित महिलाएं हैं, उनमें से 70 जो महिलाएं हैं, 70 महिलाएं हैं वो घरेलू हिंसा की शिकार होती है। हमारे समाज के अंदर जो शराबी कबाड़ी आदमी होते हैं वो हर दिन अपनी पत्नी को पीटना और उस पत्नी के विरुद्ध हिंसा करना अपना धर्म समझते हैं।
वो एक सिंपल वे के अंदर थप्पड़, मुक्का, लात है उसको तो वो हिंसा मानता ही नहीं है। वो घरेलू हिंसा क्या, उसको ये, उसको लगता है कि मैं ये कोई धर्म निभा रहा हूं। तो हमारे देश की सत्तर प्रतिशत महिलाएं हैं वो घरेलू हिंसा की शिकार होती है। इसलिए ऐसे कानूनों की नौबत पड़ी कि महिलाओं को ताकि सुरक्षा मिल सके। इसके बाद में आगे देखिएगा, यहां पर दिया कि महिलाओं संबंधित अपराधों को रोकने, उनसे निपटने और उन अपराधों से महिलाओं के संरक्षण के लिए बनाए गए कानून, कि महिला को प्रोटेक्शन देने के लिए हमारे देश में कौन से कानून बने हैं। अब इसकी शुरुआत होती है। पहला बिंदु दिया हुआ है, आप इन बिंदुओं को नोट भी करते चलोगे, आप साथ साथ में नोट्स बनाओगे, नोट्स बनाओगे तो आपके जो इस विषय वस्तु से हम जो फैक्ट निकालेंगे वो आपको आसानी से याद हो जाएंगे, आपकी एक समझ डेवलप हो जाएगी। इसमें पहला पॉइंट लिखोगे आप कि 1950 के संविधान में लिंग भेद की मनाही है, यानी लड़का और लड़की है उसके अंतर को जगह नहीं दी गई हमारे संविधान में। जैसे संविधान का अनुच्छेद चौदह है, अनुच्छेद जो चौदह है वो यह कहता है कि विधि के सामने सभी समान हैं, किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो हमारा संविधान 1950 में जो संविधान लागू हुआ छब्बीस जनवरी 1950 को, उसके अंदर महिलाओं को भी पुरुषों के बराबर अधिकार दिए गए हैं, किसी भी प्रकार का भेदभाव है वो नहीं किया गया। इसमें इतना जरूर है, एक तो है अनुच्छेद अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद पंद्रह में यह लिखा हुआ है, संविधान के अनुच्छेद पंद्रह में लिखा हुआ है कि जो राज्य है, राज्य है, राज्य महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए व बालकों के लिए, बालकों के लिए, बालकों के लिए विशेष प्रावधान कर सकती है। विशेष प्रावधान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपके याद होना चाहिए अनुच्छेद पंद्रह। यह बात आपके महिलाओं से संबंधित जो प्रावधान किए गए उसमें पहला जो पॉइंट है वो यही है कि हमारा संविधान है वो महिलाओं को और बच्चों के लिए विशेष प्रकार के प्रावधान है वो कर सकता है, ये बात लिखी गई है। इसके बाद में इसमें लिखा भारतीय दंड संहिता, दूसरा बिंदु है भारतीय, भारतीय दंड संहिता।
तो इसको 1860 है ये 1860। और भारतीय दंड संहिता, इंडियन पेनल कोड, आईपीसी बोलते हैं इसको, इंडियन पेनल कोड। हमारे देश के अंदर जितने भी अपराध होते हैं, हमारे देश में जितने भी तरह के क्राइम होते हैं, उन सभी अपराधों की परिभाषा है इसमें। आपसे ये प्रश्न आता है कि आईपीसी दंड संहिता क्या है, तो ये एक इस प्रकार की विधि की कानून की किताब है जिसमें एक तो है अपराध, अपराध, अपराध की परिभाषा, अपराध की परिभाषा व दंड, दंड का प्रावधान। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये परीक्षा के अंदर प्रश्न बनेगा यहां से कि हमारे देश के अंदर जैसे अपराध होता है, अपराध होता है जैसे मान लीजिए कि डकैती है, अपराध है, तो डकैती कब होगी, चोरी है, क्या करने पर चोरी कहलाया जाएगा। जैसे चार सौ बीस बोलते हैं हम, षड्यंत्र बोलते हैं, राजद्रोह बोलते हैं, देशद्रोह बोलते हैं, पशु की चोरी बोलते हैं, किसी के अंदर कूट रचन बोलते हैं, जितने भी तरह के अपराध होते हैं, जितने भी तरह के, उन सभी अपराधों की परिभाषा है इसके अंदर आईपीसी में। और ये अंग्रेजों के काल में बनी थी। और एक अपराध को करने पर सजा क्या मिलेगी, जैसे चोरी का अपराध करने के ऊपर कितना दंड मिलेगा, मर्डर करने पर कितना दंड मिलेगा, किसी के चोट पहुंचाने पर कितना दंड मिलेगा। तो जितने भी तरह के अपराध हैं और उस अपराध को करने से कितनी सजा मिलती है, इसका उल्लेख कौन सी किताब में है, आईपीसी में है, भारतीय दंड संहिता में है। और यह भारतीय दंड संहिता कब बनी, 1860 में बनी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आईपीसी। इसके बाद में देखो अगला बिंदु पर आते हैं हम। यहां पर महिलाओं से जुड़े हुए कानूनों की हम बात कर रहे हैं, इसलिए आईपीसी के अंदर महिलाओं के संबंध में जो जिन धाराओं की बात हुई है उसमें लिखा हुआ है धारा, धारा तीन सौ चौवन। जो धारा तीन सौ चौवन है किसकी, आईपीसी की। आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन में लिखा हुआ है स्त्री की लज्जा भंग करने के आशय से उस पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग करना। यानी एक एक महिला है, आप उसको बेइज्जत कर रहे हो, आप उसकी शर्म को, आप उसकी लज्जा को, आप उसके शर्मीलेपन को अगर आप उसके उसे समाप्त कर रहे हो, अगर आप उसे भंग कर रहे हो, तो आप आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन के तहत अपराध कर रहे हो, आप क्राइम कर रहे हो। तो यहां पर प्रश्न क्या बनेगा कि स्त्री की लज्जा भंग करने, लज्जा भंग करने के संबंध में आईपीसी की किस धारा में उल्लेख है, तो आपका उत्तर क्या होगा, धारा तीन सौ चौवन। इसके बाद में देखिएगा आगे दिया हुआ है आपकी धारा तीन सौ चौवन ए।
धारा तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन ए में लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि यौन उत्पीड़न के लिए सजा। अगर किसी व्यक्ति ने, किसी व्यक्ति ने किसी महिला का अगर यौन उत्पीड़न किया है तो उस यौन उत्पीड़न के लिए सजा का प्रावधान है, वो धारा तीन सौ चौवन ए में है। तीन सौ चौवन में क्या है? आपराधिक बल का प्रयोग है। एक महिला की लज्जा, एक महिला की शर्म को भंग करने के बारे में प्रावधान है। और तीन सौ चौवन ए में यौन उत्पीड़न के लिए सजा का उल्लेख है। कौन सी धारा में? तीन सौ चौवन ए में। किसमें? आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन ए में। आगे दिया गया है धारा तीन सौ चौवन बी, धारा तीन सौ चौवन बी, तीन सौ चौवन बी जो कहता है वो देखिए क्या कह रहा है। तीन सौ चौवन बी कहता है बलपूर्वक, बलपूर्वक या हमले द्वारा किसी स्त्री को नग्न करना या नग्न होने के लिए विवश करना। धारा तीन सौ चौवन बी में यह लिखा हुआ है कि अगर कोई व्यक्ति बलपूर्वक यानी ताकत का इस्तेमाल करके या हमले के द्वारा अगर किसी स्त्री को नग्न करता है या किसी को नग्न होने के लिए विवश करता है, मान लीजिए विवश करने का मतलब होता है उसको मजबूर कर देना, ऐसी परिस्थितियां पैदा कर देना कि जिसके अंदर उसको, उस महिला को अपने कपड़े उतारने पड़े, नग्न होना पड़े। इसका उल्लेख धारा तीन सौ चौवन बी में है। आगे दिया धारा तीन सौ चौवन सी, धारा तीन सौ चौवन सी इसमें लिखा गया है कि तांक झांक करना, धारा तांक झांक करना, तांक झांक करना का मतलब होता है एक महिला है, उसकी अपनी एक प्राइवेसी है, उसकी अपनी एक गरिमा है, उसकी अपनी एक शर्म है, उसकी अपनी एक प्राइवेसी है, उस प्राइवेसी को भंग करना तांक झांक है। तो तांक झांक का उल्लेख किया गया धारा तीन सौ चौवन सी में। इसके बाद में धारा तीन सौ चौवन डी, तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन डी है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। धारा तीन सौ चौवन डी है, ये पीछा करने का उल्लेख करता है, पीछा करना, पीछा करना। जैसे, जैसे आप, आप लोग किसी महिला के संबंध में आप यूं कह सकते हो कि एक व्यक्ति है, वो एक महिला का पीछा कर रहा है, एक महिला है, उसे इस जगह से एक किलोमीटर पश्चिम की ओर जाना है, तो पश्चिम की ओर जो महिला जा रही है उसके पीछे पीछे एक व्यक्ति चलता है।
और उसको घूरता है वो, और महिला को ऐसा लगता है कि ये जो व्यक्ति है ये गलत इरादे के साथ में मेरे पीछे चल रहा है, हम इसको पीछा करना कहेंगे। ध्यान दीजिएगा, इसके अंदर मान लीजिए कि फर्स्ट टाइम में, फर्स्ट टाइम के अंदर अगर कोई व्यक्ति पीछा करता है तो उसको जमानती बनाया गया है। जमानत ये बनाया गया, जमानती बनाए गए का मतलब ये होता है कि अगर वो व्यक्ति उस चीज को जस्टिफाई कर देता है तो उस व्यक्ति को छोड़ दिया जाएगा। लेकिन अगर वो व्यक्ति दोबारा से उसी दिशा के अंदर जाता है और महिला को ऐसा लगता है कि मेरी लज्जा, मेरी शर्म है वो भंग हो सकती है और ये व्यक्ति गलत इरादे के साथ में, गलत इंटेंशन के साथ में मेरा पीछा कर रहा है, तो पीछा करने को परिभाषित किया गया है धारा तीन सौ चौवन डी में। आप किसी का, कोई भी व्यक्ति जो है वो महिला का पीछा नहीं कर सकता। आपका रास्ता है, मान लीजिए कि इस जगह से आप पश्चिम या पूर्व दिशा में जा रहे हो, उसी दिशा के अंदर महिला जा रही है, ये पीछा करना नहीं है। लेकिन आपका जो रास्ता था, आपको दक्षिण में जाना था, लेकिन आप क्योंकि एक महिला जा रही है और आप उसको परेशान करने के मकसद से, उसके साथ में अपराध करने के मकसद से आप उसको फॉलो करते हो, पीछे जाते हो, तो इसे परिभाषित किया गया है धारा तीन सौ चौवन डी में। किसकी धारा तीन सौ चौवन डी में? आईपीसी की, भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन डी में। इसके बाद में धारा पाँच सौ नौ, धारा 509 जो है आपकी आईपीसी की, उसमें लिखा गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, धारा 509। धारा 509 कहती है कि शब्दों के द्वारा, अंग विक्षेप के द्वारा या कार्य जो किसी स्त्री की लज्जा का अनादर करने के लिए आश्रित हो, आपने कोई शब्द लिखे, आपने कोई चित्र बनाया और उसका मकसद है महिला को, महिला को, महिला का उत्पीड़न, महिला का अनादर करना, तो ये भी यहां पर दंडनीय बनाया गया है, इसे भी ऑफेंस, अपराध बताया गया है। ये very very important, very very important. तो आप इनकी धारा यहां पर याद रखोगे, धारा तीन सौ चौवन, धारा तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन बी, तीन सौ चौवन सी, तीन सौ चौवन डी, यानी पीछा करने तक, और धारा 509, इनको आप बार बार पढ़ोगे तो याद रहेगा, ध्यान दे लेना। ये क्या होगा कि चार ये चीजें दे दी जाएंगी, जैसे एक जगह पर दे दिया जाएगा कि यौन उत्पीड़न के लिए सजा का सब उल्लेख कौन सी धारा में है, एक जगह पर दे दिया जाएगा तांक झांक का उल्लेख कौन सी धारा में है, एक दे दिया जाएगा पीछा करने का उल्लेख कौन सी धारा में है, और एक जगह पर दिया जाएगा स्त्री की लज्जा का अनादर करने से जुड़ा हुआ उपबंध कौन सी धारा में है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बढ़िया प्रश्न है, आप यहां पर इसको ठीक तरीके से पढ़ोगे। अब देखिएगा उसी क्रम में हम आगे चलते हैं। आगे आया है भारतीय दंड संहिता संशोधित अधिनियम 2018, जो आईपीसी है, इंडियन पेनल कोड 1860 जो है, इसके अंदर संशोधन हुआ है। तो हम इसको लिखेंगे संशोधित। ये जो संशोधित हुई है ये हुई है 2018 में।
1860 के अंदर 1860 के अंदर जो आपकी आईपीसी बनी है, उस आईपीसी के अंदर आवश्यक संशोधन किए गए हैं। देखिए 1860 के अंदर हमारे देश की परिस्थिति अलग प्रकार की थी। उस समय के ऊपर आदमी आदमी के द्वारा, पुरुष के द्वारा महिलाओं के विरुद्ध जो अपराध होते थे उसकी नेचर अलग प्रकार की थी। और आज 2018 के बाद 19-20 आ गया है। आपके इस समय पर महिलाओं के विरुद्ध जो क्राइम होते हैं, जो अपराध होते हैं, वो एक अलग प्रकार के होते हैं। तो बदलते समय के अकॉर्डिंग इसके अंदर बदलाव जरूरी हो जाता है। तो 2018 के अंदर आईपीसी के अंदर विशेष करके जो महिलाओं के विरुद्ध अपराध होते हैं उसमें संशोधन किया गया है। संशोधन क्या किया गया है वो देखिएगा। संशोधन ये किया गया है कि एक महिला के एक महिला के मामले में पीड़ित की मौत हो जाने या उसके स्थायी रूप से मृत प्राय हो जाने की स्थिति में मौत की सजा, आप इसको यूं कह सकते हो, अगर कोई व्यक्ति अगर कोई व्यक्ति किसी महिला के साथ में बलात्कार करता है और बलात्कार करने से उस महिला की मृत्यु हो जाती है, ऐसी स्थिति के अंदर या एक महिला का मनोदशा इतनी बिगड़ जाती है कि वो मृत प्राय हो जाती है, उस स्थिति के अंदर उसको मौत की सजा का प्रावधान किया गया है। मौत की सजा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहले क्या था? पहले यह था कि मौत होने के ऊपर ही और मौत की सजा दी जा सकती थी, लेकिन अब यह किया गया है कि अगर किसी महिला की ऐसी स्थिति हो गई है कि वो मृत प्राय जैसी हो गई है और एक महिला के साथ में ज्यादती हुई है, बलात्कार हुआ, उसका रेप हुआ है, तो जो आरोपी है, जो दोषी व्यक्ति है, उस व्यक्ति को मौत की सजा तक दी जा सकती है। ये आईपीसी की धारा, आईपीसी जो है उसके अंदर संशोधन किया गया है। आगे देखो इसमें क्या दिया गया है। इसमें यह भी दिया गया है कि बलात्कार की स्थिति में दोषियों के लिए धारा तीन सौ छिहत्तर डी के तहत सजा की न्यूनतम अवधि 20 वर्ष रखी गई है। जैसे मान लीजिए कि बलात्कार का अपराध हुआ है, ऐसी स्थिति के अंदर उसको धारा तीन सौ छिहत्तर डी, तीन सौ छिहत्तर डी है, आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर डी के अंदर बलात्कार की सजा का उल्लेख है। तो ये जो सजा है ये दी गई है, न्यूनतम है वो 20 वर्ष रखी गई है, 20 वर्ष। ये अच्छा प्रश्न बनेगा। अगर बलात्कार की वजह से किसी महिला की मृत्यु हो जाती है तो इस सजा को रखा गया है, न्यूनतम है वो 20 वर्ष रखा गया है, और ये जो न्यूनतम 20 वर्ष है ये आजीवन कारावास तक जा सकती है। दूसरा देखिएगा, इसके अंदर जो बिंदु दिया गया है, कानून में सहमति से यौन संबंध बनाने की उम्र 18 साल तय की गई है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये जो प्रश्न है यौन संबंध बनाने की, यौन संबंध बनाने की उम्र 18 साल तय की गई है।
सहमति से यौन संबंध बनाने की उम्र 18 साल। इस बात का मतलब यह है, कई बार ऐसे जो अपराध होते हैं, जो रेप से जुड़े हुए मामले होते हैं, उसके अंदर पुरुषों के द्वारा ये एक्सक्यूज लिया जाता है, छूट ली जाती है कि उस महिला ने सहमति से है और उसके साथ में शारीरिक संबंध बने हैं। लेकिन जो आईपीसी की संशोधित अधिनियम 2018 जो है, यानी आईपीसी के अंदर 2018 के अंदर जो संशोधन किया गया, उस संशोधन में ये लिख दिया गया है, पहले जो सहमति से यौन संबंध यानी सहमति से शारीरिक संबंध बनाने की जो उम्र थी वो 16 साल थी पहले। अगर 16 साल की एक लड़की एक पुरुष के साथ में सहमति से यौन संबंध बनाती है तो वो अपराध नहीं था। लेकिन भारतीय दंड संहिता संशोधित अधिनियम 2018 जो है, इसके बाद में इसको अपराध बना दिया गया है, इसको 18 साल उम्र कर दिया गया है। यानी 18 साल से कम उम्र की जो लड़की होगी उस, या 18 साल से कम उम्र का कोई लड़का, लड़का हो चाहे लड़की हो, अगर उनके साथ में किसी भी प्रकार का यौन संबंध बनते हैं तो उनकी जो सहमति है उस सहमति की कोई वैल्यू नहीं है। इसको सिंपल उदाहरण से आप यूं समझ सकते हो कि एक पुरुष है, पुरुष की उम्र है वो 25 साल है, 30 साल है, 40 साल है, जो भी है, और वो एक ही साढ़े सत्रह साल की महिला के, लड़की के साथ में शारीरिक संबंध बनाता है और फिर यह कहता है कि उस उस लड़की ने मुझे सहमति दी थी, तो उस सहमति की कोई वैल्यू नहीं है, वो बलात्कार ही माना जाएगा, भले ही लड़की ने सहमति दी हो। तो सहमति से यौन संबंध बनाने की जो उम्र है वो 18 साल कर दी गई है। 18 साल से कम उम्र की लड़की की सहमति की, 18 साल से कम उम्र के लड़के की सहमति की कोई वैल्यू नहीं है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। इसके बाद में देखिए अगला जो प्रश्न है, अगला जो प्रश्न यहां पर दिया हुआ है वो दिया गया है कि कानून में सहमति से यौन बनाने की उम्र 18 साल तय की गई है। महिलाओं का पीछा करना, महिलाओं का पीछा करना, तांक झांक पर कड़े दंड का प्रावधान है। ऐसे मामलों में पहली बार में गलती हो सकती है, इसलिए इसे जमानती रखा गया है। अगर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है वो किसी महिला के संबंध में तांक झांक करता है, या एक महिला का वो पीछा करता है, तो इसे यह कहा गया है कि ये एक ही पहली बार में अगर ये गलती हुई है तो ऐसी स्थिति में इसको जमानती रखा गया है। यानी एक व्यक्ति वो पुलिस थाने के अंदर जाएगा और पुलिस उसको उसकी जमानत कर सकती है तांक झांक के नाम के ऊपर, पीछा करने के नाम पर। यह कह सकता है कि मैं किसी पर्टिकुलर काम के बाबत उधर गया था। लेकिन अगर उसी व्यक्ति के संबंध में दोबारा से शिकायत आती है, ऐसी स्थिति के अंदर उसको गैर जमानती बनाया गया है। एक बार अगर आपने महिला का पीछा कर रहे हो, आप ये छूट ले सकते हो कि भाई मैं मेरे काम के बाबत उधर गया, लेकिन दूसरी बार आपको ये छूट नहीं मिलेगी। एक महिला को ऐसा लगता है कि आप मेरा पीछा कर रहे हो, अगर एक महिला को यह लगता है कि आप मेरे संबंध में तांक झांक कर रहे हो, ऐसी स्थिति के अंदर अगर ऐसी घटना दूसरी बार हो रही है तो ये गैर जमानती होगा। गैर जमानती का मतलब यह हुआ अब आपकी कोर्ट में ही जमानत होगी, पुलिस थाने में आपकी जमानत नहीं होगी। पुलिस थाने में जिसकी जमानत हो जाती है वो जमानती अपराध होते हैं, और जिसकी जमानत है वो कोर्ट में से पहले नहीं हो सकती, उसको गैर जमानती कहते हैं। तो ये गैर जमानती अपराध बन जाएगा यदि एक व्यक्ति दूसरी बार तीसरी बार किसी का पीछा करता है या तांक झांक करता है। इसके बाद में देखेगा तेजाबी हमला करने वालों के लिए 10 वर्ष की सजा का भी कानून में प्रावधान किया गया है। तेजाबी हमला, देखिए हमारे देश के अंदर पिछले कुछ वर्षों के अंदर महिलाओं के ऊपर तेजाबी हमले बहुत हुए हैं। यानी कई जो लड़के हैं, पुरुष हैं, वो किसी महिला से शादी करना चाहते हैं और अगर वो मना कर देती है तो वो वो ही बात है उनके दिमाग में कि तुम हो मेरी नहीं सकी तो मैं तुझे किसी और का भी नहीं होने दूंगा, और उसके ऊपर इस तरीके का तेजाब अटैक वगैरह और विकृत मानसिकता के पुरुषों के द्वारा किए गए हैं। ऐसी स्थिति के अंदर जो महिला है उसके साथ में बहुत ही बुरा होता है। जब एक महिला का शरीर विकृत हो जाता है तो आईपीसी के अंदर आवश्यक फेरबदल किया गया है और इसके लिए न्यूनतम सजा है वो 10 वर्ष तक की गई है। इसके बाद में देखो एक और बदलाव किया गया आईपीसी के अंदर, अगर तेजाब पीड़ित महिला है तो उसको ट्रीटमेंट देने के लिए कोई भी हॉस्पिटल है वो मना नहीं करेगा, इमीडिएट उसका इलाज होगा। कोई बलात्कार पीड़ित महिला है और किसी भी महिला जिसके ऊपर तेजाब अटैक हुआ है उसकी पीड़िता है तो तुरंत प्रभाव से उसका ट्रीटमेंट होगा। अगर इसमें यह है, अगर मान लीजिए कि कोई इसके लिए आ, मदद करने के अंदर बाधा डालता है तो 7 साल की सजा का प्रावधान किया गया है। इसके बाद में एक बिंदु और दिया गया है कि यदि महिला के संबंध में जो अपराध होते हैं और इसमें अगर कोई कोई दोषी पुलिस अधिकारी है, कोई लोक सेवक सरकारी कर्मचारी है, या कोई पुलिस बल का आदमी है, या कोई प्रबंधन हॉस्पिटल का कर्मचारी है, तो उसके लिए जुर्माने का प्रावधान भी इसके अंतर्गत किया गया है। ये एक अच्छा प्रश्न है। चार पांच प्रश्न यहां पर बन रहे हैं। एक तो यौन संबंध बनाने की जो न्यूनतम उम्र है उसको 18 साल किया गया है, बहुत अच्छा प्रश्न है। एक सामूहिक बलात्कार की स्थिति में और न्यूनतम जो सजा रखी गई है वो 20 वर्ष रखी गई है सामूहिक बलात्कार की स्थिति में। सामूहिक बलात्कार की स्थिति का मतलब हो गया एक महिला के साथ में जो गैंग रेप होता है, दो दो से ज्यादा पुरुषों के द्वारा उसके साथ में जो ज्यादती की जाती है तो उसको सामूहिक बलात्कार नाम है वो दिया गया है। उसके लिए न्यूनतम 20 साल की सजा का प्रावधान किया गया है। और इसके अलावा जो तेजाब पीड़िता और तेजाब पीड़िता के लिए और बलात्कार पीड़िता जो महिला है उसको ट्रीटमेंट देने में हॉस्पिटल किसी भी प्रकार की कोताही नहीं बरतेगा, इसका उल्लेख भी किया गया। अच्छे प्रश्न है, परीक्षा के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। आगे देखिएगा, आगे दिया गया है दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी। सीआरपीसी इसका पूरा नाम है दंड प्रक्रिया दंड प्रक्रिया संहिता और सीआरपीसी और 1973। देखिए हमने अभी भी पढ़ा है, हमने पढ़ा है कि जितने भी तरह के अपराध होते हैं हमारे देश में, उन अपराधों की परिभाषा आईपीसी में है, लेकिन उन अपराधियों को सजा दिलाने के लिए, कोर्ट में सजा दिलाने के लिए एक प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। तो जिस प्रक्रिया का उल्लेख जिस पुस्तक में है उसका नाम है सीआरपीसी, दंड प्रक्रिया संहिता। कि एक व्यक्ति को दंड देने के लिए कौन सी प्रोसेस से गुजरना होगा, उस प्रक्रिया का उल्लेख है दंड प्रक्रिया प्रक्रिया संहिता 1973। बहुत अच्छा प्रश्न है। ये जो सीआरपीसी है ये तिहत्तर में है, 1973 के अंदर है ये सीआरपीसी, लेकिन ये जो लागू हुई है ये लागू हुई है 1974 में। तो यहां पर बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि जो सीआरपीसी है वो कब बनी है, 1973 में, और सीआरपीसी लागू कब हुआ है, 1974 में। बहुत अच्छा प्रश्न है। अब इसके अंदर देखो क्या दिया गया है, इस पर एक प्रक्रिया पीड़िता के संबंध में और दूसरी आरोपी के संबंध में, इसमें उस प्रक्रिया का उल्लेख है कि एक व्यक्ति को न्याय कैसे दिलाया जाएगा, तो आरोपी को तो किस प्रकार से पेश किया जाएगा और जो पीड़ित आदमी है उसके साथ में कैसा व्यवहार किया जाएगा, तमाम तरह की चीजें इसमें लिखी गई है। इसके बाद में इस कानून की दंड प्रक्रिया संहिता जो है, यहां पर धारा तीन सौ छिहत्तर है। कौन सी धारा? धारा तीन सौ छिहत्तर है, इसका उल्लेख किया गया है। देखिए धारा तीन सौ छिहत्तर में क्या लिखा गया है। धारा तीन सौ छिहत्तर ए में लिखा गया है, स्त्री के साथ उसकी सहमति या सहमति के बिना, सहमति के बिना। इसके बाद में देखो आगे, यानी धारा तीन सौ छिहत्तर ए क्या कहता है? तीन सौ छिहत्तर ए यह कहता है कि किसी स्त्री के साथ उसकी सहमति, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सहमति या सहमति के बिना, सहमति के बिना या डराकर धमकाकर, यानी डराकर या उसके प्रियजनों की मृत्यु का भय दिखाकर, यह कह दिया गया कि अगर आपने और मेरे साथ में ये नहीं किया, शारीरिक संबंध नहीं बनाए, तो मैं आपकी मां को, आपके पिता को, भाई को, बहन को वगैरह वगैरह के उसको मैं नुकसान पहुंचा दूंगा। तो प्रियजन की मृत्यु का भय दिखा दिया या उनके साथ किया गया बलात्कार जिसके कारण उस स्त्री को कोई गंभीर क्षति पहुंचती है या उसकी मृत्यु हो जाती है, इसका उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ छिहत्तर में है। इसके बाद में देखो आगे क्या है, अनुच्छेद तीन सौ छिहत्तर के अंदर ये इस बलात्कार जो अपराध है, इस बलात्कार अपराध की परिभाषा दी गई है। अनुच्छेद सॉरी जो धारा है आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर के अंदर यह दिया गया है कि स्त्री के साथ में उसकी सहमति से या उसकी सहमति के बिना या उसे डराकर या प्रियजनों की मृत्यु का भय दिखाकर उसके साथ में किया गया जो बलात्कार होता है, उस बलात्कार को धारा तीन सौ छिहत्तर में डिफाइन किया गया है। इसके बाद में देखो धारा तीन सौ छिहत्तर बी, तीन सौ छिहत्तर बी, इसमें देखो क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है पति द्वारा पत्नी से अलग होने की स्थिति में पति द्वारा पत्नी की सहमति के बिना उससे शारीरिक संबंध बनाना बलात्कार माना जाएगा। इस बात का मतलब यह है कि मान लीजिए कि एक महिला है, वो अपने पुरुष पति से अलग रह रही है और जो पुरुष पति है, पुरुष जो पति है वो उस महिला के साथ में शारीरिक संबंध बनाता है, तो शादीशुदा है वो दोनों, लेकिन दोनों अलग अलग रह रहे हैं, किसी चीज को लेकर के मन मुटाव दोनों अलग अलग रह रहे हैं। ऐसी स्थिति के अंदर इसको बलात्कार माना गया है, इससे बलात्कार माना गया है।
ये बड़ी महत्वपूर्ण परिभाषा है और इसका उल्लेख धारा तीन सौ छिहत्तर बी में किया गया है। किस प्रकार का बलात्कार? पति के द्वारा भी पत्नी का बलात्कार हो सकता है, यह बात लिखी गई है इसमें। कब? जब एक पति है वो अपनी पत्नी से अलग रहता है तो वहां पर इसका उल्लेख किया गया है। इसके बाद में धारा तीन सौ छिहत्तर ए बी, तीन सौ छिहत्तर ए बी, धारा तीन सौ छिहत्तर ए बी इसमें उल्लेख किया गया है। इसमें कहा गया है कि अगर 12 वर्ष से कम उम्र की स्त्री के साथ में बलात्कार, धारा तीन सौ छिहत्तर ए बी के अंदर 12 वर्ष से कम उम्र की बच्ची के साथ में अगर कोई ज्यादती होती है तो उस बलात्कार का उल्लेख किया गया है। और धारा तीन सौ छिहत्तर सी में किसी अधिकारी, लोक सेवक, जेल, रिमांड होम, अभिरक्षा के किसी अन्य स्थान स्त्रियों या बालकों की संस्था का अधीक्षक, प्रबंधक या अस्पताल का कर्मचारी होते हुए ऐसा किसी स्त्री को जो उसकी अभिरक्षा में है, अधीन है, परिसर में उपस्थित है, उस स्त्री के साथ यौन कारित करता है तो यह भी अपराध है, यह भी बलात्कार, जो बलात्कार है उसके अंदर इससे शामिल किया गया है। यह आपकी धारा आ जाएगी आपकी तीन सौ छिहत्तर सी, तीन सौ छिहत्तर C, very very important point. इसके अंदर यह बात लिखी गई है कि जैसे इसके अंदर लिखा गया है कि जैसे सेवक है, मान लीजिए कि कोई भी सरकारी ऑफिस है तो सरकारी ऑफिस के अंदर जो सरकारी कर्मचारी होते हैं वो सशक्त रूप में होते हैं, उनके पास में पावर होता है, उनके पास में पद होता है। इस, इस हैसियत से यानी लोक सेवक होने के नाते कई बार अगर उनके द्वारा यह अपराध किया जाता है किसी अधिकारी के द्वारा, किसी लोक सेवक के द्वारा, या मान लीजिए कि जेल के अंदर विभिन्न कैदी रहते हैं और महिला कैदी भी रहती है, तो जेल के अंदर अगर कोई कैदी के साथ में, महिला कैदी के साथ में ज्यादती होती है, या यूं मान लीजिए कि अन्य और भी कोई संस्थाएं होती है, जैसे हॉस्पिटल के अंदर मरीज महिला है, वो मरीज के रूप में एडमिट होती है, और अगर हॉस्पिटल के कर्मचारी हैं वो कौन है, लोक सेवक हैं, अगर उनके द्वारा उस महिला के साथ में ज्यादती होती है, ऐसे केस आते रहते हैं। आपको अखबारों के अंदर पढ़ने को मिलेगा कि इलाज के बहाने महिला के साथ में ज्यादती, तो वो यही केस होते हैं। यानी यहां पर जो परिभाषा दी गई है वो दी गई है कि लोक सेवक यानी सरकारी कर्मचारी के द्वारा अपराध कब, कब, तब जब कोई व्यक्ति उनके प्रभाव में हो, उनके अधीन हो। जैसे हॉस्पिटल के अंदर डॉक्टर है, नर्सिंग स्टाफ है, तो उनके पास में मरीज है। जैसे जेल है तो जेल के अंदर अपराधी के रूप में भी महिलाएं उनके पास में है। जैसे पुलिस थाना है तो वहां पर लॉकअप में कई बार है वो महिला जो, जो आरोपी है उनको वहां पर रखा जाता है। तो वहां पर अगर उनके साथ में कोई ज्यादती होती है तो उस बलात्कार की जो डेफिनेशन है वो तीन सौ तीन सौ छिहत्तर सी में दी गई है। Very very important, very very important person, ऐसे क्राइम बहुत होते हैं। इसके बाद में देखो धारा तीन सौ छिहत्तर डी, एक या एक से अधिक व्यक्ति द्वारा किसी महिला के साथ में सामूहिक जो बलात्कार है उसका उल्लेख है धारा तीन सौ छिहत्तर डी। देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अलग-अलग अपराधों के लिए अलग-अलग सेक्शन में इनकी डेफिनेशन दी गई है। तो जो सामूहिक बलात्कार होगा वो धारा तीन सौ छिहत्तर डी के अंतर्गत आएगा सामूहिक बलात्कार। और जब लोक सेवक के द्वारा आएगा तो लोक सेवक के ऊपर धारा कौन सी लगेगी? मान लीजिए कि एक पुलिस थाने के अंदर और एक महिला आरोपी है, उसके साथ में ज्यादती होती है, तो वहां पर धारा तीन सौ छिहत्तर सी आएगी। और अगर मान लीजिए कि किसी हॉस्पिटल जो एक महिला के साथ में सामूहिक रूप से अगर कोई ज्यादती हो रही हो तो वहां पर धारा तीन सौ छिहत्तर डी का प्रयोग होगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहां पर आप थोड़ा सा ध्यान रखोगे। इसके बाद में देखिए तीन सौ छिहत्तर डी ए, इसमें दिया गया है कि 16 वर्ष से कम उम्र की महिला का एक या एक से अधिक व्यक्तियों के द्वारा सामूहिक बलात्कार। और तीन सौ छिहत्तर डी बी, इसमें 12 वर्ष की महिला का एक या एक से अधिक व्यक्तियों द्वारा सामूहिक बलात्कार। इसके बाद में धारा तीन सौ छिहत्तर ई है, धारा तीन सौ छिहत्तर ई जो दी गई है तीन सौ छिहत्तर ई, इसमें उल्लेख किया गया है कि अगर किसी व्यक्ति को, किसी व्यक्ति को बलात्कार के संबंध में पहले दंडित किया गया हो, दंडित किया गया हो और अगर वो इसकी पुनरावृत्ति करता हो, उस स्थिति के अंदर, उस स्थिति के अंदर और विशेष प्रावधानों का उल्लेख इसमें किया गया है। इसके साथ साथ में एक बात और दी गई है कि किसी भी महिला आरोपी को बिना किसी महिला कांस्टेबल के शाम छह बजे के बाद सुबह छह बजे से पहले गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। इस बात का मतलब है कि महिला को अरेस्ट कौन करेगी? महिला ही अरेस्ट करेगी। नंबर दो, महिला को अरेस्ट कब किया जाएगा? सामान्य परिस्थितियों में, सामान्य परिस्थितियों में अरेस्ट किया जाएगा सूर्योदय के साथ, सूर्योदय से लेकर के सूर्यास्त तक किया जाएगा, सूर्योदय से लेकर के सूर्यास्त के बीच में किया जाएगा। शाम को सूर्यास्त होने से लेकर के सुबह सूर्योदय होने तक महिला को सामान्य परिस्थितियों में अरेस्ट नहीं किया जाएगा। फिर भी यदि किसी महिला आरोपी को बिना किसी महिला कांस्टेबल के शाम छह बजे के बाद और सुबह छह बजे से पहले गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया प्रश्न है। इसके बाद में आगे जो पॉइंट दिया गया है वो दिया गया है भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा तिरपन ए। तो यह भारतीय साक्ष्य अधिनियम है, इसको बोलते हैं Indian evidence act, Indian evidence act.
इंडियन एविडेंस एक्ट 1872। देखिए, जैसे हमने पढ़ा था सीआरपीसी 1973 और एक पढ़ा था आईपीसी 1860। आईपीसी के अंदर जितने भी अपराध होते हैं उन अपराधों का उल्लेख और सजा का उल्लेख है। जो सीआरपीसी है, सीआरपीसी है उसके अंदर प्रोसीजर का उल्लेख है कि एक व्यक्ति को दंडित कैसे किया जाएगा। और एक है IEA, IEA Indian evidence act, भारतीय साक्ष्य अधिनियम बोलते हैं इसको, भारतीय, भारतीय साक्ष्य, भारतीय साक्ष्य अधिनियम। तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम है, इसकी पुलिस के लिए बहुत महत्वपूर्ण इसकी महत्ता होती है। कैसे? जैसे किसी भी प्रकार का कोई क्राइम हुआ है तो आईपीसी की परिभाषा से यह पता चल गया कि यह अपराध कौन सा हुआ है। दूसरा बात है, जो प्रक्रिया होगी वो सीआरपीसी में है, लेकिन सीआरपीसी के अंदर जो जज है वो एक व्यक्ति को दंडित कैसे करेगा, उसके लिए साक्ष्य चाहिए, एविडेंस चाहिए। तो एविडेंसों का उल्लेख है वो आपकी भारतीय साक्ष्य अधिनियम में है। 1872 का जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम है उसके अंदर साक्ष्यों का उल्लेख किया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब देखो इसके अंदर जो महिलाओं के विरुद्ध अपराध होते हैं उनके अंदर कौन-कौन से साक्ष्य चाहिए, इसके लिए उल्लेख किया गया धारा 114 ए में, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 114 ए में इसका उल्लेख किया गया है। देखिए क्या कहता है, इसमें कहा गया है कि यदि कोई महिला धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन क, तीन सौ चौवन ख, तीन सौ चौवन ग, तीन सौ चौवन घ घ और पांच सौ नौ, पांच सौ नौ क, पांच सौ नौ ख के अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति ने कोई अपराध किया है और महिला यह कहती है कि उसका यौन उत्पीड़न हुआ है, उसकी लज्जा भंग हुई है, उसके कपड़े उतारे गए हैं, उसका पीछा किया गया है, उसकी निष्ठा में हस्तक्षेप किया गया है, तो किन्हीं साधनों द्वारा यौन उत्पीड़न की गई है, तो न्यायालय जब तक कि विपरीत साबित ना हो तब तक ये उपधारणा करेगा कि ऐसा अपराध उक्त व्यक्ति द्वारा कारित किया गया है। इस बात का मतलब यह होगा कि अगर एक महिला ने यह कहा कि मेरी लज्जा भंग हुई है, एक महिला ने कहा है कि मेरा यौन उत्पीड़न हुआ है, एक महिला को लगा है कि मेरे जो चित्र वगैरह हैं और मेरे जो किसी भी प्रकार के अन्य तरीके के जो विज्ञापन है उसके माध्यम से महिला की और जो उसकी एक इमेज है उसको धूमिल करने का प्रयास किया गया है, तो कोर्ट इसको सामान्यतः मानेगा कि ये जो महिला बोल रही है ये सत्य ही बोल रही है। अगर आपको इसको झुठलाना है उस कंडीशन के अंदर जिस पर आरोप लगे हैं वो व्यक्ति अब इसके संबंध में पर्याप्त साक्ष्य उपलब्ध कराएगा, उस स्थिति में न्यायालय अपना मत बदल सकता है, अन्यथा न्यायालय उसे सत्य मान करके चलेगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे का जो पॉइंट है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वो दिया गया है। देखो ये हम जितने भी चीजें पढ़ रहे हैं ये महिलाओं के विरुद्ध होने वाले अपराध और उसके विधिक प्रावधान है। मतलब अपने कानूनों के अंदर कहां कहां पर किस किस तरह के प्रावधान किए गए ताकि एक महिला है वो मान सम्मान के साथ अपना जीवन यापन कर सके। आगे देखिएगा दिया गया दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ, दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ इकसठ है ये दहेज निषेध अधिनियम 1961। इसके बाद में देखिएगा इसके अंदर 1988 के अंदर, छियासी के अंदर इसके अंदर संशोधन हुआ है। तो यहां पर जो दहेज निषेध अधिनियम 1961 की धारा दो को, दो के तहत, दो के तहत दहेज लेने, दहेज लेने, दहेज देने या सहयोग करना, सहयोग करना यह अपराध है, ये अपराध है। देखिए दहेज निषेध अधिनियम 1961 की जो धारा दो है, इस धारा दो को याद करना है। एक तो कानून को याद करना है, कानून क्या है? दहेज निषेध अधिनियम 1961, दहेज निषेध अधिनियम 1961 की धारा दो, यह क्या कहता है? दहेज लेना। जैसे आप लोग अभी पुलिस की तैयारी कर रहे हो, आप में से बहुत सारे जो लड़के हैं वो सरकारी नौकरी लगने हैं, साढ़े पांच हजार लड़कों का rajasthan police में नंबर आना है। आज आपको कुछ नहीं चाहिए, लेकिन जैसे ही आप जॉब लग जाते हो, कॉल लेटर आपका आ जाता है, आप चयन के बिल्कुल निकट हो, तो घर वालों की जो बोलने के अंदाज हैं वो आपके बदल जाते हैं और वहां से चीजों की शुरुआत होती है दहेज लेने की। भाई अपने लड़के को, अपनी लड़की को सभी देते हैं, सभी देते हैं। ये संकेत दिया कि अगर आप दहेज देते हो तो हमारे यहां पर स्वागत है, हमारे चढ़ावा चढ़ता है दहेज के रूप में, कोई दिक्कत नहीं है। दहेज लेने और दहेज देने, जिस प्रकार से लेना अपराध है उसी प्रकार से दहेज देना भी अपराध है। कुछ लोग क्या करते हैं कि अपने लड़की को अच्छे घरों में भेजने के नाम पर, अपने से रईस लोगों के पास भेजने के नाम पर वो लंबे चौड़े दहेज देने का वादा करते हैं। तो दहेज लेना जैसे अपराध है, देना भी अपने आप में गुनाह है, क्राइम है, अपराध है। सहयोग करना, आप दहेज न तो ले रहे हो और न ही दहेज दे रहे हो, लेकिन आप दहेज लेने और देने में मदद कर रहे हो। किस प्रकार से? जैसे आप ये कहते हो, अरे यार अपनी लड़की को सभी देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, दो यार, बार बार थोड़ी होते हैं, एक ही लड़की है आपके, तो आप उसको प्रेरित कर रहे हो, आप दहेज लेने देने के अंदर क्या कर रहे हो, मदद कर रहे हो। या यूं मान लो एक व्यक्ति को और दहेज लेने के लिए पांच लाख रुपए जरूरत है, वो आदमी आपके पास में आता है कि मुझे पांच लाख रुपए की जरूरत है और आप उसे पांच लाख रुपए दे देते हो, किसके लिए? किसके लिए? दहेज देने के लिए। या आपने क्या किया, आपने सहयोग किया, क्योंकि दहेज के नाम पर आपसे लेकर के जा रहा है, सहयोग कर रहा है। ये सभी के सभी है वो क्राइम माने गए, अपराध माने गए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखो इसके अंदर क्या किया गया है, इसके अंदर यह व्यवस्था की गई है कि अगर कोई व्यक्ति इस प्रकार से दहेज लेना देना और सहयोग करने में मदद करता है तो इसके लिए 10 साल तक की सजा कर दी गई है, 10 साल तक की सजा कर दी गई है और दस हजार रुपए का जुर्माना है। न्यूनतम छह महीने की सजा होगी इसके अंदर। दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत न्यूनतम जो सजा होगी, न्यूनतम जो सजा होगी वो होगी आपकी छह माह और अधिकतम है उसको दस साल कर दिया गया है। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त दस हजार रुपए का जुर्माना है। जुर्माने में एक कंडीशन जोड़ी गई है, कंडीशन यह जोड़ी गई है कि जितना दहेज मांगा गया था ना, जितना दहेज मांगा गया था, जो दहेज मांगा गया था या दस हजार रुपए, इनमें जो ज्यादा होगा उतना दंड देना पड़ेगा। जैसे किसी व्यक्ति ने और दहेज की मांग की कि मैं पांच लाख रुपए लूंगा, तो वहां पर दस हजार रुपए का दंड का प्रावधान लागू नहीं होगा। वहां पर किसका लागू होगा? वहां पर लागू होगा आपका पांच लाख रुपए का नियम लागू होगा। तो वो दंड है वो उस व्यक्ति का लगेगा। यहां पर लिखा गया है कि दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की धारा तीन और चार दंडनीय है। दहेज लेना, दहेज लेना, दहेज देना, दहेज लेने और देने के लिए उकसाना, वधू के माता पिता या अभिभावकों से सीधे या परोक्ष तौर पर दहेज की मांग करना। परोक्ष रूप से दहेज की मांग करने का मतलब क्या है? परोक्ष रूप के अंदर दहेज की मांग करने का मतलब यह होता है कि मान लीजिए कि एक लड़के लड़के के मम्मी पापा हैं, वो लड़की के मम्मी पापा को कहते हैं कि हमारे सुनील की और फीस जमा करवा देना, सुनील की फीस जमा करवा देना, फीस है वो दो लाख रुपए है, तो वो फीस जमा करवा देना, ये क्या हो गई डिमांड है, वो किस प्रकार की, सीधी नहीं है, क्या है वो परोक्ष है, यानी आपसे नोट तो खींच ही लिए ना अन्य तरीके से, यह दहेज माना जाएगा। भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अट्ठानवे ए निर्ममता तथा दहेज के लिए उत्पीड़न तीन सौ चार बी इससे होने वाली मृत्यु और तीन सौ छह भारतीय दंड संहिता उत्पीड़न से तंग आकर के महिलाओं के द्वारा आत्महत्या के लिए प्रेरित करने वाली घटनाओं से निपटने के लिए कानूनी प्रावधान है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखिएगा यहां पर क्या बात कही गई है। जो आपकी धारा चार सौ अट्ठानवे ए है, चार सौ चार सौ अट्ठानवे ए, इस आईपीसी की धारा के अंदर यह कहा गया है कि एक लड़की जो है उसकी शादी के सात वर्षों के अंदर, अगर एक लड़की की शादी के सात वर्षों के अंदर अगर मृत्यु हो जाती है तो उसे इसके साथ में दहेज के लेने देने के साथ में जोड़ करके देखा जाता है। यह देखा जाता है, कानून बना हुआ है ये। तो एक तो धारा चार सौ अट्ठानवे ए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। दूसरी है दहेज के लिए उत्पीड़न, धारा 304 बी, दहेज उत्पीड़न से होने वाली जो हत्या है इससे जुड़ी हुई है। यानी एक महिला की मृत्यु हो जाती है और उसके अंदर यह बात आती है कि यह दहेज उत्पीड़न की वजह से मौत हुई है, तो धारा 304 बी के अंदर उसको परिभाषा दी गई है दहेज उत्पीड़न की वजह से मौत को। इसके अलावा भारतीय दंड संहिता 306 जो है, ये महिलाओं महिलाएं हैं ये उत्पीड़न से तंग आकर के आत्महत्या कर लेती है, इसका उल्लेख भी इसके अंदर किया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। यहां पर देखो, अगर एक लड़की की शादी होती है और शादी के शादी के सात वर्षों के अंदर, ध्यान देना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बहुत है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहां पर, सात वर्षों के अंदर अगर एक लड़की की विवाह के सात साल के भीतर असामान्य परिस्थितियों में मौत होती है, असामान्य परिस्थिति में, असामान्य परिस्थिति कौन सी, कौन सी होगी? जैसे असामान्य परिस्थिति होगी कि मान लीजिए कि उसने सुसाइड कर लिया, यह असामान्य परिस्थिति है, कुएं में गिर गई है, जल करके उसने अपने प्राण दे दिए, या अन्य तरीके के कोई हादसा जिसको हादसे का रूप दे दिया गया है, लेकिन आपको लगता है कि ये जो रूप है ये संदिग्ध है, ऐसी स्थिति के अंदर ये असामान्य परिस्थिति में मौत होती है और यह साबित कर दिया जाता है कि मौत से पहले उसे दहेज के लिए प्रताड़ित किया जाता था। असामान्य परिस्थितियों में तो महिला की मौत हो गई। असामान्य परिस्थिति का मतलब होगा कि उसने मान लीजिए कि सुसाइड कर लिया, उसने सुसाइड कर लिया, असामान्य परिस्थिति है, और यह चीज सिद्ध हो जाती है कि उस महिला को दहेज के लिए पहले प्रताड़ित किया गया था। उस कंडीशन में, उस कंडीशन के अंदर भारतीय दंड संहिता की धारा 304 बी, 304 बी जो है के अंतर्गत लड़की के पति को, क्योंकि लड़की का जो पति है वो सबसे निकट का व्यक्ति था जो उसके प्राण बचा सकता था, अगर दहेज के लिए प्रताड़ित किया जा रहा है तो उसके द्वारा उसे ऐसे प्रयास नजर आने चाहिए कि उसने उसको बचाने का प्रयास किया। लड़की के पति और रिश्तेदारों को कम से कम सात वर्ष से लेकर के आजीवन कारावास, सात से लेकर के आजीवन कारावास है ये। ये very very important, very very important point है ये आजीवन कारावास।
इसको फिर समझ लीजिएगा, अगर एक महिला की शादी हुई है, ये आईपीसी में साफ साफ लिखा हुआ है, अगर एक महिला की शादी हुई है और शादी के सात साल के अंदर उसकी सामान्य असामान्य परिस्थितियों में मौत हो जाती है, कैसी परिस्थितियों में? असामान्य, असामान्य परिस्थितियों में उसकी मौत हो जाती है और ये चीज ये साबित कर दिया जाता है, ये प्रमाणित कर दिया कि इस लड़की को दहेज के लिए दंडित किया गया, प्रताड़ित किया गया था, दहेज मांगा गया था और उससे दुखी होकर के इस लड़की ने अपनी जान दी है। तो उस लड़की के पति को और निकट का रिश्तेदार कौन होता है? लड़की की सास है, लड़की का ससुर है, लड़की के अन्य देवर जेठ जो निकट के, एकदम से निकट के हैं, जिनका उस संयुक्त परिवार के अंदर उनका प्रभाव है, तो उन सबको आपके सात वर्ष से लेकर के आजीवन कारावास तक की सजा हो सकती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसके बाद में आगे देखेगा, आगे दिया गया है कि दहेज हम किसे कहेंगे? दहेज। तो दहेज के संबंध में हमने दहेज निवारण अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ को अपने पढ़ा है और उसी को यहां पर विस्तारित किया गया है कि दहेज है वो क्या है। जो यहां पर तो दहेज एक्ट के तहत एक तो शब्द इस्तेमाल हुआ दहेज का, दूसरा उपहार का और तीसरा स्त्री धन का। तो आपको यह पता होना चाहिए कि दहेज क्या है। नंबर दो यह पता होना चाहिए उपहार क्या है, और नंबर तीसरा स्त्री धन क्या है, स्त्री धन। तो इन तीनों ही चीजों को इसके अंदर डिफाइन किया गया है। तो दहेज किया गया है कि प्रत्यक्ष या परोक्ष तौर पर दी गई कोई संपत्ति या मूल्यवान प्रतिभूति सुरक्षा या उससे देने की सहमति, या उस सुरक्षा या उसे देने की जो सहमति होगी वो दहेज कहलाई जाएगी। यानी आपने प्रत्यक्ष में नोट दे दिया, मोटरसाइकिल गाड़ी दे दी, यही दहेज नहीं है, परोक्ष रूप से भी दहेज दिया जा सकता है। जैसे ये हो गया कि भाई हम आपके नाम पर प्लॉट करवा देंगे, प्लॉट करवा देंगे, या आपने मान लीजिए कि पांच लाख रुपए उनसे ले रखे हैं तो उसको सेटलमेंट कर देंगे, उसके अंदर तालमेल बिठा देंगे। या आपने यह कह दिया कि हमारा जो लड़का है वो जयपुर के अंदर फलानी मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहा है, एक साल की दो लाख रुपए की फीस है, आप एक बार जमा करा करके आ जाओ, तो ये परोक्ष रूप से आपने और वो ले लिया, ये दहेज माना जाएगा, ये दहेज माना जाएगा। इसके अलावा देखो क्या कहा गया है, विवाह के एक पक्ष के द्वारा विवाह के दूसरे पक्ष को, विवाह के किसी पक्ष के अभिभावकों के द्वारा, विवाह के किसी पक्ष के किसी व्यक्ति के द्वारा किसी अन्य व्यक्ति को या शादी के वक्त या उससे पहले या उसके बाद कभी भी जो कि उपरोक्त पक्षों से संबंधित हो, जिसमें मेहर की रकम सम्मिलित नहीं की जाती है। मेहर, ये जो मुस्लिम लोग होते हैं ना, इनके अंदर ये शब्द इस्तेमाल होता है मेहर। मुस्लिम लोगों के अंदर शब्द इस्तेमाल होता है मेहर। तो ये जो मेहर है ये दहेज में शामिल नहीं है, ये मुंह दिखाई है ये।
इस्लाम धर्म के अंदर क्या होता है कि जो शादी विवाह होते हैं उसके अंदर पहले तय होता है कि ये मेहर दिया जाएगा बच्ची को, तो उसको दहेज के अंदर शामिल नहीं किया गया है। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखोगे। इस प्रकार दहेज से संबंधित तीन स्थितियां होती है। एक तो विवाह से पहले की स्थिति होती है क्या भाई विवाह से पहले आपने लेन देन कर लिया, विवाह के अवसर पर भी लेन देन होता है और विवाह के बाद में भी लेन देन होता है। ये तीनों के तीनों दहेज के अंतर्गत आएंगे। इसके बाद में दिया गया स्त्री धन। क्या स्त्री धन किसको कहते हैं? तो शादी के वक्त जो उपहार और जेवर, शादी के वक्त में जो उपहार और जेवर लड़की को दिए जाते हैं ना, वो स्त्री धन होता है और इसका प्रयोग स्त्री करेगी। इसके अलावा लड़की और लड़ लड़के और लड़की दोनों के कॉमन उपयोग के सामान होते हैं। जैसे मान लीजिए कि लड़की की शादी के अंदर और आपने एक बेड दिया, फर्नीचर दिया, टेबल दिए, टीवी दिए, तो ये दोनों जो चीजें हैं ये लड़का और लड़की दोनों के उपयोग के लिए हैं, लेकिन ये स्त्री धन होगा। क्या होगा? ये स्त्री धन होगा। ध्यान देना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये स्त्री धन इसे कहा गया है। इसके बाद में दिया हुआ उपहार। उपहार क्या है? उपहार है लड़की शादी में जो सामान अपने साथ लेकर के आती है लड़की और उसके पति को या उसके पति के रिश्तेदारों को दिया जाता है। जैसे शादी के अंदर विभिन्न तरह की पहरावनियां दी जाती है, सास को दी जाती है, ननंद को दी जाती है, देवर को दी जाती है, जेठ को दी जाती है, नंदोई को दी जाती है। अलग अलग लोगों के हिस्से के अंदर अलग अलग चीजें आती हैं। वो जो चीज होगी वो उपहार होगा और स्त्री धन अलग होगा और दहेज अलग होगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको समझने का प्रयास कीजिए। अब इसके अंदर देखो क्या कहा गया है। इसमें कहा गया है कि धारा दो के तहत दहेज का मतलब कोई भी संपत्तियां बहुमूल्य प्रतिभूति देना या देने के लिए प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से मदद करना, यह धारा दो में है। किस कानून के तहत है? दहेज निवारण अधिनियम, दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत। और दहेज लेने या देने का अपराध है धारा तीन में, धारा तीन में और धारा दो के अंदर है दहेज का अर्थ है, और धारा तीन में दहेज के, दहेज को और अपराध डिक्लेयर किया गया है उसका उल्लेख किया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद में देखो धारा चार ए में यह दिया गया है कि इस तरह का दहेज के लेन देन के संबंध में कोई भी आप पब्लिसिटी विज्ञापन नहीं कर सकते। और इसके बाद में इसकी जो शिकायत है वो घटना के एक वर्ष के अंदर की जा सकती है। इसके साथ साथ में यहां पर घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 आ गया है। घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, इसके बारे में भी यहां पर उल्लेख किया गया है।
इसके बाद में आगे भी ये इसी प्रकार की और सारी विषय वस्तु है, इसके ऊपर हम आगे के वीडियो में बात करेंगे। कल आपकी एक क्लास में और लूंगा इसमें, और आगे का जो है, आगे का जो पोर्शन है उसके ऊपर अपनी बात होगी। देखिए इसमें जो टोटल पेज है ना वो 28 पेज है। हमने अभी तक 8 पेज के ऊपर बात कर ली है। मैं उम्मीद करता हूं कि 8 पेज तक की जो विषय वस्तु है वो आपके समझ में आई होगी। मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूं क्योंकि ये 28 पेज अगर आपने 2 3 4 बार पढ़ लिए, आपने first rank के यूट्यूब चैनल के ऊपर इसको 2-3 बार पढ़ लिया, तो आपका एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा। मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं, 10 के 10 प्रश्न आपके सही होंगे। और मेरी ये कोशिश है कि आपको बच्चों और महिलाओं के संबंध में जो विधिक प्रावधान है वो सहज सरल वे के अंदर समझ में आया। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो अपने मित्रों में इसे शेयर जरूर करें। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।